Hello everyone, welcome back to my channel parenting and education और मेरा नाम है अश्विनी। आज के वीडियो में हम बात करेंगे Kendriya Vidyalaya versus private school. अगर आपने मेरे पहले वीडियो देखे हैं तो हर एक वीडियो में मैंने बताया है कि Kendriya Vidyalaya इंडिया का टॉप मोस्ट एजुकेशन इंस्टीट्यूट है। लेकिन बहुत से पेरेंट्स और बच्चों ने बताया है कि Kendriya Vidyalaya में पढ़ाई अच्छी नहीं होती, वहाँ पर डिसिप्लिन नहीं है। लेकिन आज की वीडियो में Kendriya Vidyalaya versus private school, कौन सा स्कूल अच्छा है, किस स्कूल में पेरेंट्स ने बच्चों को एडमिशन करानी चाहिए और स्कूल में और कौन से स्कूल में पढ़ने के बच्चों को फ़ायदे होते हैं। इससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर बहुत से अच्छे educational video, school regarding video, admission videos upload होती रहती है। और अगर आपको वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक भी कीजिए। चलो तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। सभी पेरेंट्स को लगता है कि हम हमारे बच्चों को बेस्ट Education दें, और आजकल जो सरकारी स्कूलों की स्थिति है तो पेरेंट को लगता है कि सरकारी स्कूल अच्छी नहीं होती है, वहाँ पे पढ़ाई अच्छी नहीं होती है, वहाँ के टीचर अच्छे नहीं होती है। लेकिन ये बात से मैं सहमत नहीं हूँ। अगर हम सरकारी स्कूल की बात करते हैं तो उनमें आता है Kendriya Vidyalaya. जी हाँ, Kendriya Vidyalaya एक गवर्नमेंट स्कूल है और Kendriya Vidyalaya देश का नंबर वन Education इंस्टीट्यूट है। चलो तो आज हम कुछ पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो नंबर वन पे आता है स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर। इंडिया में जितने भी Kendriya Vidyalaya, अगर हम उनके स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर देखें तो Kendriya Vidyalaya बहुत बड़े एरिया में होता है। वहाँ पे साथ साथ उनके स्कूल बड़े बिल्डिंग होती है, उनकी जो स्कूल की बिल्डिंग है वो बहुत बड़ी होती है। इसके साथ साथ प्लेग्राउंड, जो लेबोरेटरी होती है, जो कंप्यूटर लैब्स वगैरह होते हैं, तो हर एक स्कूल में अच्छे से उन्होंने प्रोवाइड की है। अगर इसके अलावा अगर हम private school में बात करते हैं तो आपने बहुत से private school देखे होंगे कि उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो थोड़ा कम एरिया में होता है। बहुत स्कूलों में वो इतने फैसिलिटी नहीं प्रोवाइड करते हैं। लैब, जो कंप्यूटर लैब है, जो लेबोरेटरीज है, जो लाइब्रेरी सेवा है, वो private school में बहुत कम देखा जाता है। इसके रिवर्स में Kendriya Vidyalaya में वो हर एक फैसिलिटी बच्चों को पुराया जाता है जो उनके लिए ज़रूरी है। और अगर आप भी चाहते हैं कि आपके बच्चे की पढ़ने के साथ साथ ओवरऑल ग्रोथ स्किल इंप्रूव हो तो Kendriya Vidyalaya best ऑप्शन है। नंबर टू पे है फीस स्ट्रक्चर। अगर आपको आपके बच्चों को सीबीएसई बोर्ड से Education देना है तो आप अगर देखेंगे तो private school की फ़ी बहुत ज़्यादा है। Private school की फ़ी नर्सरी टू ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की जो फ़ी देखेंगे बहुत ज़्यादा है। और जिनकी इकोनॉमिकल कंडीशन पुअर है, जो लो इकोनॉमिकल क्राइटेरिया में आता है, तो उनको अफोर्ड नहीं कर सकते हैं कि बच्चे को सीबीएसई बोर्ड दे। इससे ठीक रिवर्स अगर आप Kendriya Vidyalaya की बात करते हैं तो Kendriya Vidyalaya में सीबीएसई बोर्ड है, लेकिन अगर उनकी फ़ीस स्ट्रक्चर देखें तो उनकी फ़ी काफ़ी कम है private school से। Kendriya Vidyalaya में बहुत से ऐसे स्कीम है, जैसे single girl education, single girl child के अनुसार अगर आपके बच्चे का नंबर वहाँ पे लगता है तो आपको किसी प्रकार की फ़ी नहीं भरनी पड़ती है। आजकल private school की जो फीस है वो बहुत ज़्यादा है, जो कॉमन मैन अफोर्ड नहीं कर सकता है। लेकिन अगर आपको आपके बच्चे को अच्छा Education देना है और आपकी इकोनॉमिक कंडीशन पुअर है तो Kendriya Vidyalaya आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है।
Point number three, seat reservation. Kendriya Vidyalaya में अलग अलग कैटेगरी के लिए सीट रिजर्वेशन होता है। अगर आप एससी कैटेगरी के लिए हो तो आपके लिए स्पेशल सीट होती है, अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से आते हो तो आपके लिए अलग सीट होती है। और, और सीट रिजर्वेशन के अलावा वहाँ पे फ़ी में भी रिडक्शन होता है। लेकिन ऐसी कोई स्कीम Private school में नहीं है। Private school में किसी भी सीट के लिए रिजर्वेशन नहीं होता है। आप अगर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से आते हो तो भी उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो सारे स्टूडेंट से एक एक समान ही फ़ी लेती है। तो ये यहाँ पर मैं एक प्लस पॉइंट बोलूँगी Kendriya Vidyalaya का कि वहाँ पे सीट रिजर्वेशन के अनुसार वहाँ पे फीस स्ट्रक्चर लिया जाता है। Point number four, highly qualified teacher. Kendriya Vidyalaya का प्लस पॉइंट ये भी है कि वहाँ के जो टीचर है वो हाईली क्वालिफाइड होते हैं, क्योंकि Kendriya Vidyalaya के टीचर को वहाँ तक आने के लिए उनको एकदम टफ एग्जाम क्रैक करने के बाद ही वो वहाँ पे पहुँचते हैं। इसीलिए जो वहाँ के टीचर है वो हाईली एजुकेटेड, पीएचडी लेवल के, रिसर्च लेवल के टीचर होते हैं। लेकिन अगर हम Private school की देखें तो Private school के टीचर इतने पढ़े लिखे नहीं होते हैं। वहाँ पे अगर फ्रेशर टीचर की बात करें तो उनका क्वालिफिकेशन कम होने के बाद बावजूद भी वो पढ़ाने के लिए आ जाते हैं। और इनका ये ड्रॉबैक है कि बच्चे इजीली समझ में, बच्चों को इजीली समझ में नहीं आता है वो क्या पढ़ा रहे हैं, बच्चे को लर्निंग प्रोसेस में थोड़ा डिफिकल्ट होता है, इसलिए उनको प्राइवेट ट्यूशन्स में जानी पड़ती है। इतनी फ़ी, स्कूल की फ़ी, इतनी फ़ी भरने के बाद भी बच्चों को प्राइवेट कोचिंग के लिए या प्राइवेट ट्यूशन के लिए जाना पड़ता है। तो ये ड्रॉबैक मैं बोलना चाहूँगी कि Private school का ये एक वीक पॉइंट है। And the last point, mid term admission. ये बहुत ज़रूरी है कि समहाउ अगर हमें एक साल के बीच में ही अगर हमें एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाना है या फिर एक सिटी से दूसरे सिटी जाना है तो हमें हमारे बच्चों का एडमिशन लेने में काफ़ी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि Private school की ब्रांचेस इतनी जगह नहीं होती है। लेकिन Kendriya Vidyalaya की आज हम बात करते हैं तो Kendriya Vidyalaya आज इंडिया के हर एक सिटी में, हर एक डिस्ट्रिक्ट में उनकी ब्रांच होती है। और अगर मिड टर्म आपकी ट्रांसफ़र हो जाती है और समहाउ अगर आपको बीच में स्कूल ज्वाइन करना है या फिर अगर आपको एक सिटी से दूसरे सिटी शिफ्ट करना है तो कि वहाँ पे आपको मिड टर्म में भी इजीली एडमिशन मिल सकती है। इसके अलावा Kendriya Vidyalaya में कल्चरल एक्टिविटी या अदर करिकुलर एक्टिविटीज़ या बच्चों की अदर स्किल इंप्रूव करने में भी काफ़ी वो फोकस करते हैं। लेकिन अगर हम बात करें डिसिप्लिन की तो बहुत से स्टूडेंट कहते हैं कि Kendriya Vidyalaya में इतना डिसिप्लिन नहीं है। तो मैं ये कहना चाहूँगी कि हर एक स्कूल का अपना एक एडवांटेज होता है और अपना एक ड्रॉबैक होता है। लेकिन आज के दिनों में स्कूल फ़ी बहुत बड़ी बात है, बाकी Private school की बहुत फ़ी होती है तो इजीली कॉमन पीपल अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। लेकिन वही Kendriya Vidyalaya में फ़ी बहुत कम है, इसके अलावा वहाँ की पढ़ाई भी अच्छी है और थोड़ी बहुत डिसिप्लिन की बात है तो थोड़ा एक वहाँ पे Kendriya Vidyalaya का एक वीक पॉइंट कह सकते हैं। लेकिन एक वीक पॉइंट होने से पूरा इंस्टीट्यूट कम है या वहाँ की पढ़ाई अच्छी नहीं है, ये कोई कंक्लूजन नहीं है। और ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू, आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख सकते हैं कमेंट के द्वारा। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा है, इंफॉर्मेटिव लगा है। फिर मिलते हैं ऐसे ही नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Bye, take care.